हेलो फ्रेंड वेलकम बेक टू एसी ट्रेडिंग गयां तो फिर आज हम आप पर डिसकस कर रहे हैं गेल इंडिया शेर का टेक्निकल एनलेजिट तो फिर यहां पर हम देख रहे हैं गेल के शेर में बहुत बड़ी गिरावट देखने को मिल रही है और अभी एक ऐसे प्राइस नीचे की तरफ रेक होता है तो इस टाफ और कितना नीचे जा सकता है यहां से सपोर्ट लेकर उपर जाएगा तो हमें क्या टार्गेट अचीज सारी चीजह हम यहां पर डिसकस करने वाले तो यहां पर आप देखिएगा पहले में आपके लिए ड्रॉप कर रहा हूं इस ल ने लगा रखा है यहां पर एक केंडल एक को रिप्रेंट करते हैं आपको दिखाई दे रही है तो नीचे की तरफ आप देखेंगे यहां पर 200 दिनों के expansion moving average क क सब्सक्राइब अभुए इस सपोर्ट को लिए नीचे जाने के बाद यहां पर लगबगए 150 के लेवल को नपर दिखाई द 이 है और यह यह वाल्य जो सब्सक्राइब ने हमें दिखाई देती यह एगसेक्ट हमारे उस सप्थोर्ट को यहां पर टंश करते हुए लिया गया है यहां से फिर हलकी सी तेजी यहां पर देखा जाए तो आल ओवर यहां पर स्टॉक जो है हमारा 140 रुपए के ऊपर की तरफ जाता यह दिखिए लेकर के गई है लेकिन अभी जो यहां पर सपोर्ट लिया गया है इस सपोर्ट का आप देखिए मैं रेक्टेंगल बना रहा हूं यह कोई छोटा सपोर्ट नहीं है यह लंबे समय तक कंसुलिट किया है कम से कम छे वीक तर इस टॉक नहीं आपर दिखाया है उसके पाद यहां सपोर्ट के डितने क्या लेना है उस पर हाम यहां पर डिसकस करेंगे इह को साओ यहां यह सापोर्ट के सपोर्ट संट 189 ही इस टॉक में अच्छी गिरावट देखने को मिली अब जो गिरावट ही उसने जो ग्रीन कलर के लाईने हमारी दोस्तों दिनों का इसको भी धुस्त किया इसको दोस्त करने के बाद स्टॉक नहीं आप पर अभी हमारे सपोर्ट को भी नीचे के तरफ ब्रेक करते हुए मुझे दिखाई दे रही है यदि यह सपोर्ट ब्रेक होता है तो क्या हो सकता है उस पर भी चर्चा करेंगे और यहां पर आपने बाइंग कि आपको बताऊंगा कि यह वाला लेवल है यहां पर आप बाइंग करते हैं तो आपका जो टार्गेट रहेगा फिर्स्ट वो क्या रहने वाला है 150 रुपय का यह पर टार्गेट रखना है और अगर यह वाला टार्गेट भी तरफ ब्रेक हो जाता है कि अब यहां पर देख सकते हैं यहुद चलना स्टार्ट हुआ यहां से चलना स्टार्ट हुआ है स्टाफ के पहले का जो लेवर वो किया निकल क्या रहा है कि इस वाले को अगर आप अब देखेंगे को ढुझेक्न पर सपोर्ट टूट जाता है इसलिए मैं आपको 10 रूपए का स्टॉप्लास यहां पर सजेस्ट करूँगा तो यहां से इस तरह से अगर यहां से घिरावट हो जाती है सपोर्ट तो कहां तक आ सकता है इसी वाले लेवल तक वापीस से आ सकता है इसलिए आपको यहां पर ध्यान रखना है और अगर उसके निचे जाता है तो आपको एक्जिट कर जाने में ज्यादा फायदा रहे है या फिर अगर आप लॉंग टम के प्लेयर तो आपको रुकना चाहिए अगर नीचे गिरता है तो स्टॉप लॉस को रखे ही मत क्यों कि यह लग बहुत ही फंडामेंटली स्टॉंग स्टॉग तो नीचे की तरफ अगर स्टॉक आता है तो एक्टीवन पर मैं आपको रिकमेंड करूंगा क्या आप यहां पर कॉंटिट के क्यों कीजिए तो पचास पर नीचे कांटिट होगी तो हंडेट रूपिस का आपका एवरेज प्राइस हो जाएगा यह ज्यादा गिरावट दिखाएगा उस सिनारियों में तो फिर जो रिवर्सल आएगा उसमें आपको यहां पर बहुत अच्छे आपर टार्गिट देखने को मिल सकते ह अगर अपने जरूत नहीं अभी यहां पर ब्रेकडाउन हुआ है विद्धाउन होने जैसा बन रहा है तो यहां पर अच्छा खासा वालूप में दिखाई देगा और एक के नलो रेड़ बनती तो इसे में ट्रू ब्रेक्ट यहां पर मानुँगा यहां ब्रेकडाउन लेकिन आपको फर्स्ट टार्गेट एक सो पचास रुपए पर यहां पर रखना चाहिए यहां पर पूट करना चाहिए तो फिर समझ गया हूंगे आप किस तरह कर से चैनल को अभी लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना बोले थैंक इस वीडियो